हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लर्न करेंगे स्टैंडर्ड 11 का 1.5 लेसन Mrs adis. ये स्टोरी लिखी गई है the famous author Sheila K Smith इनके ज़रिए। सो, इस मिस Mrs adis इस स्टोरी का पार्ट वन जो है वो हम हिंदी में आज लर्न करेंगे। फॉर आपके रेफरेंस के लिए मैंने यहाँ पर एक इमेज उनकी क्रिएट करके आपको दी गई हूँ दी हुई है। Let us continue. Now, as we know, we should have, we should know the author in short at least. तो Sheila K Smith was an English novelist and poet. ये एक English नॉवलिस्ट और पोएट है जिन्होंने ससेक्स एंड केंट इस English रीजनल ट्रेडिशन के बॉर्डर लैंड पर सेटिंग किए हुए कई सारे नॉवेल्स लिखे। यानी उनके नॉवेल्स का सेटिंग जो था तो ये usually border lands of Sussex और केंट यही होता था। Her book The End of House of Allard became a best seller. Now ये जो स्टोरी हमको दी गई है Mrs adis, ये स्टोरी है about a peasant woman. Peasant woman यानी एक टेनेंट पेजेंट जो रहते हैं, फार्मर्स रहते हैं, यानी दूसरे की खेती पर, दूसरे के खेत में लोग काम करते हैं, जबकि उनका खुद का खुद का खेत यूजुअली नहीं रहता। Who finds a desperate man at her doorstep doorstep. एक यंग, एक जवान सा आदमी उनके दरवाजे पर आता है, बहुत ही डेस्परेट यानी in dire need of something, उसको बहुत ज़रूरत थी किसी चीज़ की, और वो उनको प्लीड करता है, रिक्वेस्ट करता है ताकि वो उनको पुलिस से, Mrs adis उनको पुलिस से बचाए। He had been poaching on the nearby estate. Poaching करना यानी क्या, इलीगली किसी के जानवरों की या जान, जंगली जानवरों को मारना, उनकी चोरी करना। In panic had killed one of the game keepers. तो वो आदमी जो था वो ऐसी किसी के स्टेट पर चोरी करने के इरादे से गया था, लेकिन पैनिक होकर डर के मारे उसने वहाँ पर जो गेम कीपर्स थे उनमें से एक को मार डाला था। ये थी कहानी। ये शॉर्ट में आपको समरी यहाँ पर बता दी है। Now let us continue one by one. Will read the lesson and also will know the meaning. अभी यहाँ पर आपको लेसन बताता है that in North East Sussex a great tongue of land runs into Kent. It is a land of woods, the old hammer woods of the Sussex iron industry, and among the woods gleam the hammer ponds. यानी यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि लंदन में, ग्रेटर लंदन के जो सदर्न आउटर पार्ट है वहाँ पर वेस्ट ससेक्स और ईस्ट ससेक्स है, वहीं पर केंट ये भी इलाका है। तो इसी इलाका के में इनका खेत है। देन उसी आगे थोड़े सा आप गौर करेंगे तो वहाँ पर ससेक्स की आयरन इंडस्ट्री डेवलप्ड है। आपको पता है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन होने के बाद सब जगह पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का असर दिखने में आ रहा था। ये है हैमर पॉन्ड जो वहाँ के फेमस प्लेसेस में से एक है।
Then further Owing to the thickness of the woods, the road that passes Mrs. Adis' cottage is dark long before the fields beyond. यानी यहाँ पर वो बताते हैं कि Mrs adis के घर के यहाँ से जो रास्ता जाता है वो बहुत दूर तक आगे अंधेरे में मिट जाता है। एंड इस तरीके से उस रात, यानी जिस वक्त की बात हो रही है कहानी में, उस रात there was no light no moon आसमान में बिल्कुल कोई तारे नहीं थे, ना ही कोई मून था। प्रिक्स ऑफ फायर लेकिन हाँ एकदम छोटे से हम कह सकते एकदम मामूली तारे दिख रहे थे जिनका उजाला, यानी उनका एग्जिस्टेंस सिर्फ पता हो रहा था। लाइक वो मौजूद है, दिख रहा था, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं था। ओके है नहीं के बराबर, जिस आसमान में दिख रहे इस कदर। फिर in the absolute stillness of the night windless and clear every sound was distinct and intensified लेकिन ऐसे सन्नाटे वाली उस रात में जो आवाज़ें थी, वो काफ़ी साफ साफ दिखाई दे रही थी और गहरी गहराई से सुनाई दे रही थी। The distant bark of dog at Delmonden Delmonden ये वहाँ से एक दूर गाँव था। तो वो दूर उस गाँव में भौंकने वाला कुत्ता ऐसा लग रहा था जैसे कि वो नज़दीक से ही भौंक रहा है। Then further the man उसी वक्त वहाँ पर एक man who walked on the road could hear the echo of his own footsteps following him like a knell लेकिन उसी वक्त उस रास्ते से एक अकेला आदमी चल रहा था जिसको अपने पैरों की आवाज़ तक एको यानी वापस आप आवाज़ रिपीट हो रही है, इस तरीके से उसको सुनाई दे रही थी एज if वो नेल थी। नेल यानी कि आपको पता है, जब क्रिश्चियंस में कोई आदमी मरते हैं तब वहाँ पर चर्च में बेल बजा के सबको इन्फॉर्म किया जाता है। सो ये नेल बज रही थी, इस तरीके से कहा गया है। Then further every now and then he made an effort to go more quietly but the road side was a mass of thorns thorns तो यहाँ पर ये आदमी अपनी आवाज़ बचाने के लिए शायद वो चाहता था कि कोई उसको देखे नहीं, उसको पहचाने नहीं, उसकी आहट ना ले। इसलिए वो क्या करता है, आहिस्ता चलने की कोशिश ज़रूर करता है, लेकिन वहाँ पर रोड साइड के दोनों तरफ कांटे ही कांटे थे, जिसकी वजह से क्या हो रहा था, जैसे उसके ऊपर कदम रखता था crackling and rustling were nearly as loud as the thud of his feet on the road और वो इतना हैवी आदमी था कि जिस तरीके से उसके पैर ज़मीन पे दूर दूर से पटक रहे थे, वैसे ही वो कांटे भी क्या हो रहे थे क्रैकलिंग यानी उनकी टूटने की आवाज़ कर कर ऐसे आ रही थी। And besides they made him go slow और वो कांटे थे जो उसको आहिस्ता चलने पे मजबूर कर रहे थे। But he had no time for that लेकिन उसके पास उसके लिए बिल्कुल वक्त नहीं था। Then finally when he came to Mrs Adis cottage he paused a moment आखिर वो एडिस Mrs adis के कॉटेज के पास पहुँच ही जाता है। वहाँ पर थोड़े वक्त के लिए रुकता है and only a small patch of grass lay between it and the road उन घर और रास्ते के बीच में सिर्फ थोड़ा सा घास का एरिया था। And he looked it in at the lighted uncurtained window जो खुली हुई खिड़की थी, उसमें से थोड़ा उजाला बाहर आता है, वो वहाँ से अंदर झांकने की कोशिश करता है।
He could see Mrs Adis stooping over the fire taking some pot or kettle off it. वो देखता है खिड़की में से झाँक कर कि मिसेस एडिस जो है वो स्टूपिंग यानी कुछ पकाते हुए चूल्हे के ऊपर झुके हुए हैं, राइट। और वो गौर से देखता है, ही वॉज, अभी यहाँ पर वो देखता है उनको, he hesitated and seem to wonder. वो थोड़ा सा हिचकिचाता है, हेजिटेट करना यानी हिचकिचाना, एंड सीम टू वंडर और चौंक जाता है। He was a big heavy working man, not successful judging by the poverty of his appearance. यानी वो अच्छा खासा हट्टा कट्टा आदमी था लेकिन नाकामयाब था। नाकामयाब होने की वजह से क्या होता है, judging by the poverty of his appearance, उसके उसके चेहरे पे से उसकी गरीबी, उसकी मजबूरी झलक रही थी। For a moment he made as if he would open the window and then he change his mind and went to the door instead. पहले उसने सोच लिया कि मैं यहीं से खिड़की खोल लूँ और यहाँ से घुस जाऊँ, लेकिन उसने वैसा ना करते हुए दरवाजे से एंट्री कर दी। He did not knock but walk straight in. उसने बिल्कुल दरवाज़ा खटखटाया नहीं, सीधा अंदर घुस गया। And the woman at the fire turn quickly round. वो ऐसे ही अंदर चला गया। तब वहाँ पर जो वुमन जो अंदर उसके मिसेस एडिस थे वो फट से पीछे टर्न होके देखते हैं और कहते हैं, what you Peter Crouch? She said, I didn't hear you knock. I didn't knock ma'am, I didn't want anybody to hear. तब जैसे ही मिसेस एडिस उस आदमी को देखते उसको पहचान लेते कि वो कौन है, पीटर क्राउच है। और वो कहते कि पीटर क्राउच जो है वो कह, उसको बोलते भी है शायद तुमने दरवाज़ा खटखटाया होगा, मैंने सुनी नहीं। तब वो साफ साफ बता देता है बिल्कुल नहीं, मैंने दरवाज़ा खटखटाया ही नहीं क्योंकि कोई मुझे सुने ये मैं चाहता नहीं। ये सुनने के बाद वो आगे बताता है, I am in trouble, his hands were shaking a little. वो कहता है कि मैं तकलीफ़ में हूँ और उसके हाथ ऐसे काँप रहे दिखाई देता है। What have you done? Mrs Adis पूछते हैं तुमने क्या किया है? I shot a man Mrs Adis. You? Yes, I shot him. You killed him? I don't know. तब बातों से पता चलता है कि उसने शूट तो कर दिया लेकिन वो मर गया या नहीं उसको पता नहीं था। उसने शूट तो कर दिया था लेकिन क्या वो मर गया इंसान, ये उसने खबर नहीं ली थी। For a moment there was silence in the small stuffy kitchen. पूरे किचन में सन्नाटा फैल जाता है। And there the kettle boiled over and Mrs Adis mechanically put it at the side of the fire. उसी वक्त चाय की जो किटली रखी हुई थी वो उबलने लगी। मिसेस एडिस उसको आहिस्ता चुपचाप वहाँ से हटा देते हैं। She was a small thin woman with a brown hard face. अभी उनका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया है मिसेस एडिस का कि वो एक छोटी सी लेडी थे, एक हाइट से कम थे, स्किन ब्राउन थी, ऐसा कड़क उनका फेस था, स्किन के ऊपर काफ़ी सारी रिंकल्स थी, hair also very hair like wrinkles थे, हेयर लाइक बारीक बारीक बालों के जैसे। She was probably not more than forty two और शायद ही वो चालीस के ऊपर, फोर्टी टू के ऊपर भी ना हो, ऐसा ऑथर हमको बताते हैं। But life treat some women hard in the agricultural districts of Sussex. तब वो बताते हैं कि ससेक्स के एग्रीकल्चरल इलाकों में रहने वाली औरतें चाहे कितनी भी जवान क्यों ना हो, लेकिन काम की वजह से वो जल्दी ही बुढ़ापा अपना लेती है।
What do you want me to do for you Peter Crouch she said a little sourly तब थोड़ा गुस्सा होकर mrs adis उसको पूछते हैं, ठीक है, मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकती हूँ? तब वो कहता है let me stay here a bit is there nowhere you can put me till they have gone तब वो कहते हैं कि मुझे यहाँ पर छुपने के लिए ज़रा जगह दे दो। क्या यहाँ पे कोई और जगह नहीं जहाँ पर मैं छुप सकूँ जब तक वो चले जाए? तब वो पूछता है who is they the keepers वो बोलते वो कौन है? वो गार्ड्स है वहाँ के। Oh you have had a quarrel with the keepers have you yes I was down by the cinder wood seeing if I could pick up something and the keepers found me. There were four to one. So I used my gun. Then I ran for it. They're after me. They can't be far off now. Right? इस तरीके से वो कहता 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 है कि सिंडरवुड नाम की जगह पर जहाँ पर एनिमल्स रखे जाते हैं, मैं वहाँ पर गया था ताकि मुझे वहाँ पे कोई जानवर मिल जाए, शायद मैं उसको पकड़ के खा लूँ as I am very hungry लेकिन बोलते वहाँ पर वो लोग चार लोग आ गए राइट एक कीपर्स थे। लेकिन जब मैंने वहाँ पर उनको मारने के लिए, जानवरों को पकड़ने के लिए गया, तब तब वहाँ पर ये लोग खड़े थे और इनकी वजह से मैं क्या नहीं कर पाया, शायद चोरी नहीं कर so they can't be far off और ऑफकोर्स वो मेरे पीछे यहाँ तक आ गए हैं तो प्लीज़ वो ज़्यादा दूर नहीं जाएँगे, उनको शक ज़रूर रहेगा क्योंकि रास्ते में आप ही का तो घर है। तब Mrs Adis did not speak for a moment वो कुछ नहीं बोलते mrs adis. तो Crouch looked at her beseechingly appealingly जैसे दरख्वास्त करते हुए उनकी तरफ देखता है। You might do it for Tom sake he said तब वो उनको इमोशनल ब्लैकमेल करता है कि टॉम आपके बेटे के लिए तो आप ज़रूर करेंगे। You haven't been an over good friend to Tom लेकिन snapped Mrs Adis Mrs Adis उनको उसको धुतकार के कहती है, लेकिन तुम कभी भी टॉम के अच्छे दोस्त नहीं बन पाए, जबकि टॉम ने तुम्हारा हमेशा साथ दिया। But Tom has been a very good friend to me he would want you to stand by me tonight बोलते, मेरा टॉम तो मेरा अच्छा दोस्त है और अगर उसको पता चला तो उसके खातिर वो चाहेगा कि आप मुझे क्या करें, आज के दिन के लिए मेरी, मेरा साथ दे। Well I won't say he wouldn't for Tom always thought better of you than you deserve वो कहते हैं कि तुम्हारी कुव्वत की तुम्हारी जो औकात नहीं है, उससे ज़्यादा टॉम ने तुम्हारे लिए किया है। Maybe you can stay till he comes home tonight then we can hear what he says about ठीक है, फिर तुम आज रात तक यहाँ पे रुकी जाओ, जब तक वो आता है, बाद में देखेंगे वो क्या कहता है। इस तरीके से आगे वहाँ पे वो रुक ही जाता है। He will be up at work for an hour yet and the coast will be clear by then I can get away out of the country तब वो खुद कहता है कि उसको आने तक शायद एक घंटा जाएगा और तब तक कोस्ट यानी बाहर के ये जो कीपर्स घूम रहे हैं वो वहाँ से निकल जाएँगे। फिर मैं यहाँ से बाहर जा सकता हूँ और मैं मुल्क छोड़ सकता हूँ, देश छोड़ सकता हूँ। Where will you go I don't know there is time to think of that तब mrs adis उसको पूछते भी तुम कहाँ पर जाओगे? तब वो कहता है, पता नहीं, बाहर देखने के बाद देखूँगा। तो वो कहता है well you can think of it in here she said dryly तो बोलते एक काम करो, तुमको वो जगह बताती है opening a door which led from the kitchen into the small shed at the back of the cottage वो वहाँ से एक रास्ता बताती है और कहते हैं कि तुम यहाँ पर जाके रुको और सोचो कि तुमको कहाँ पर जाना है। And then They will guess you are they will never guess you are here specially if I tell them I haven't seen you tonight. तो वो कहते हैं, वो लोग कभी भी ये अंदाज़ा नहीं लगा पाएँगे कि तुम यहाँ पर छुपे हुए हो, क्योंकि जब तक मैं नहीं बताती उनको तुम्हारे बारे में कुछ पता नहीं चले। ये बोलने के बाद you are a good woman Mrs Adis I know I am not worth your standing by me but maybe I would have been different if my mother if I had a mother like Tom's तब वो कहता है मिसेस एडिस आप सच में एक नेक औरत है, लेकिन शायद जो आप मेरे लिए कर रहे हैं मैं उसके काबिल भी नहीं हूँ। लेकिन आज मैं शायद अच्छा जैसे टॉम के जैसा एक अच्छा आदमी बना होता, काश मुझे भी मेरी माँ का प्यार मिला होता या मुझे भी आपके जैसी माँ मिली होती प्यार करने वाली। She didn't speak she did not speak but shut the door and he was in darkness save for a small ray of light that came through one of the cracks. तो वहीं पर दरवाजे में से जो थोड़ा सा उजाला आ रहा था वो उसमें ही अंधेरे में बैठ गया। And by this light he could see her moving to and fro preparing Tom's supper. और उस छोटे से गैप में से वो देख रहा था कि वो कैसे अंधेरे में काम कर रहे हैं। Then in another hour Tom would be home from iron Iron Latch farm where he worked every day. अभी यहाँ पर टॉम काम करता है आयरन लैच फार्म में, ये उसको पता है। तो अभी टॉम थोड़े टाइम से आ ही जाएगा। Peter Crouch trusted Tom to help him for they had been friends when they went to the national school in Lamberhurst. तो यहाँ पर पीटर को पूरा भरोसा है कि टॉम उसको हेल्प करेगा, क्योंकि वो नेशनल स्कूल यानी बचपन से ही लैम्बरहर्स्ट के नेशनल स्कूल में साथ में पढ़ते थे, लिखते थे। And since then the friendship had been not broken by their very different characters and careers. लेकिन उनकी फ्रेंडशिप गहरी थी, वो कभी भी टूटी नहीं, जबकि उनका नेचर बहुत अलग था। Peter Crouch huddled down upon the sacks that filled one corner of the shed. वो वहीं पर अंदर कोने के रूम में चुपचाप नीचे बैठ जाता है। A delicious smell of cooking began to come through from the kitchen, and he hoped Mrs. Adis would not deny him a share of the supper, supper when Tom came home, for he was very hungry and he had he had a long way to go. तो यहाँ पर वो ये सोचता है कि शायद मिसेस एडिस क्या करेंगे, जो खाना पका रहे मज़ेदार लज्जतदार, वो उसमें से थोड़ा मुझे भी देंगे, क्योंकि मुझे भी कस के भूख लगी है, सुबह से कुछ नहीं खाया और आगे मुझे क्या करना है, बहुत लंबे सफ़र पे भी निकलना है। He had fallen into a kind of helpless helpless doze और अचानक उसकी आँख लग जाती है बैठे बैठे। When he was aroused by the sound of footsteps on the road, अचानक उसको बाहर से पैरों के कदमों की चलने की आवाज़ आती है और वो खड़बड़ा के उठ जाता है। For a moment his poor heart nearly choked him with its beating. और अचानक उसका हार्ट, उसको लगता है कि एज if उसके हार्ट ने उसका दिल धड़कना बंद कर दिया है। दे वर द कीपर्स, वो जो बाहर थे।
वो कीपर्स थे right they had guessed where he was with Mrs Adis this old friend's mother तो उन्होंने समझ लिया कि शायद वो पहचान चुके होंगे कि अगर उन्होंने मुझे देखा होगा पीटर क्राउच तो पीटर क्राउच कहाँ पर जाएगा? टॉम के घर पे ही जाएगा, मिसेस एडिस के घर पे ही जाएगा। काश ये मैंने सोचा होता, इस तरीके से वो सोच रहा है। He had been a fool to come to the cottage मैं यहाँ पर क्यों आया? सबसे बड़ा पागल, बस सबसे बड़ा बेवकूफ़ हूँ मैं कि मैं यहाँ पर आके अपने दोस्त के घर में ही छुप गया और कोई भी मुझे आसानी से यहाँ पर ढूंढ सकता है। Nearly losing his self control he shrank into the corner shivering half sobbing और वहीं पर कोने में वो खुद का कंट्रोल खो देता है और वहीं पे रोते रोते बैठ। But the footsteps went by लेकिन वो पैरों की आवाज़ आगे निकल जाती है, कदम आगे निकल जाते हैं। And the next minute Mrs Adis stuck her head into the shed और दरवाजे में से मिसेस एडिस अंदर झांकते हैं। That was the keepers she said shortly वो कीपर्स थे। I saw them go वो लोग तो चले गए एंड they had lanterns उनके हाथ में दिए भी है, यानी वो तुमको ढूँढने के लिए निकले हैं। Maybe it would be better if you slipped out now and went towards Kensington तुम एक काम करो, अभी वो लोग यहाँ पर आना मुश्किल है, तुम फट से कैंसीरोन जहाँ पर ट्रेन आती है, वहाँ पर जाओ। You would miss them that way and get over to Kent और अगर तुमने वो ट्रेन तुमको मिली तो ये इन लोगों से भी तुम छूट जाओगे और तुमको केंट के लिए जाने के लिए रास्ता मिल जाएगा। There is a London train that comes from Tem Tunbridge Wells at ten tonight आज रात को बराबर दस बजे टनब्रिज वेल्स से लंदन जाने वाली ट्रेन तुमको आसानी से मिलेगी। That would be a fine thing for me ma'am but I haven't the price of a ticket on me तब वो कहता है, लेकिन मेरे पास तो पैसे ही नहीं है। मैं टिकट भी लूँ तो कैसे खरीदूँ? ये सुनने के बाद she went to one of the kitchen drawers वो किचन के ड्रॉवर के पास जाती है, छोटे से कबर्ड्स के पास, और उसमें से सेवन शिलिंग्स निकालती है। It will be your fare to London and a bit over तुमको लंदन जाने के लिए और उसके आगे भी थोड़ा खर्चा पानी उठाने के लिए seven shillings For a moment he did not speak then he said I don't know how to thank you ma'am तो थोड़े पल के लिए वो कुछ नहीं कहता, लेकिन बाद में उनका शुक्रिया अदा करता है और कहता है कि मैं आपका लाइक मैं कैसे आपको शुक्रिया करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। ओह you need not thank me I am doing it for you और यहाँ पर एकदम पैसिवली बिना किसी इमोशन के मिसेस एडिस उसको जवाब देते हैं, तुमको thanks करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं सिर्फ और सिर्फ ये टॉम के खातिर कर रही हूँ। I hope you won't get into trouble because of this I तो मिसेस एडिस की तरफ इसका थोड़ा सा ध्यान है अटेंशन है, वो थोड़े फीलिंग्स है। तो वो पीटर क्राउच कहता भी है कि नहीं, मेरी वजह से तुम शायद कोई ट्रबल में ना हो, मुश्किल में ना हो। तब वो कहती भी है आगे there isn't much fear no one is ever likely to know you have been in this cottage that is why I had sooner you went before Tom come came back for maybe he would bring a friend with him and that would make trouble तो यहाँ पर वो कहते हैं कि नहीं, वो तुम यहाँ से चले गए तो यहाँ पे कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता कि तुम यहाँ पर थे। लेकिन हाँ एक तकलीफ़ हो सकती है, अगर तुमको निकलने में देर हुई तो शायद कभी टॉम के साथ कोई दोस्त आया तब ज़रूर तुम मुश्किल में आ सकते। So she opened the door for him, but on the threshold they both stood still, for again footsteps could be heard approaching, this time from the far south. जैसे ही वो दरवाजे तक आए, वापस आकर उनके कदम वहाँ पर रुकते हैं, क्योंकि वापस उनको दिखता है कि कोई लौट कर आ रहा है। This time for the from the far south, south की तरफ से कोई आ रहा था। Maybe it's Tom, said Mrs Adis. There is more than one man there, I can hear voices. तब एडिस कहते हैं कि शायद टॉम आया है, लेकिन पीटर कहता है नहीं, ये तो एक से ज़्यादा लोगों के कदमों की आवाज़ है, मुझे सुनाई दे रहा है। You would better go back, she said shortly, wait till they have passed anyway. तुम एक काम करो, वापस जगह पर जाके छुप जाओ जब तक वो लोग यहाँ से निकल ना जाए। विथ एन अनविलिंग श्रग, यानी कंधे से हवा में उड़ाते हुए वो कहता है, वहाँ पे वापस जाके उस रूम में बैठ जाता है, which he had come to hate, क्योंकि उसको उस छोटे से रूम में कुछ मिनट में ही क्या हुआ, नफ़रत पैदा होने लगी थी। And she locked the door upon him, और वो बाहर से मिसेस एडिस दरवाज़ा बंद कर देते। तो यहाँ पे पेज 47 पे हम लोग रुकते हैं और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह इसके आगे का लेसन डेफिनेटली एक्सप्लेन करके सीखेंगे। अल्लाह हाफिज़।